स्वागत करता हूँ गाइस आपके अपनी इस YouTube channel go online Hindi में। तो गाइस आज की इस वीडियो हम जानने वाले हैं कि अगर आप चाहते हो कि जुपिटर मनी का जो Registered Mobile Number है उसे आप कैसे चेंज करवा सकते हो, यानी कि दूसरा नंबर कैसे ऐड करवा सकते हो, तो आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट जानकारी आप तक शेयर करने वाले हैं। वीडियो जो है शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। और मैं आपको वादा करता हूं कि इस वीडियो के जरिए आपको स्टेप बाय स्टेप शेयर करने की कोशिश करूँगा कि आप अपना Registered Mobile Number किसी दूसरे नंबर को कैसे रजिस्टर्ड करवा सकते हो, यानी कि दूसरा मोबाइल नंबर कैसे इस पर चेंज करवा सकते हो। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नहीं हैं तो गाइस प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं हर बार आपके ही रिक्वेस्ट के हिसाब से वीडियो अपलोड करता रहता हूं। तो गाइस चलिए इस वीडियो को हम यहीं से शुरू करते हैं। तो गाइस सिंपली आपको करना क्या है कि जुपिटर मनी की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद यूजर इंटरफेस कुछ इस तरह आपको दिखने वाला है, ठीक है। बस यहाँ पे आपको करना क्या है कि सबसे ऊपर आप देख सकते हो, यानी कि आपके नाम का एक लोगो दिखेगा, ठीक है, सबसे ऊपर कॉर्नर पर, ठीक है। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। सबसे ऊपर आप कॉर्नर पर देख सकते हो, लेफ्ट साइड के कॉर्नर पर आपको अपना नाम का कुछ डिजिट यानी कि दो डिजिट दिखेंगे, उस पर सिंपली आपको टैप कर देना, ठीक है। तो जैसे ही आप इस पर टैप करोगे, टैप करने के बाद आप देख सकते हो कुछ इस तरह का एक इंटरफेस दिखेगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे आपको सिंपली कुछ करना नहीं, आगे की जानकारी मैं इस मोबाइल को जो है माउंट करके यानी कि बैक कैमरे से आपको दिखाने की कोशिश करूंगा कि क्या कुछ आपको करना है हर एक स्टेप, ठीक है। यहाँ तक तो आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे कि आपको करना क्या है।
यहाँ पे आपके अकाउंट की सारी डिटेल्स मेंशन की हुई रहेगी और साथ ही साथ कुछ ऑप्शन भी यहाँ पे आपको दिखाई देने वाले हैं। तो सिंपली आपको कुछ करना नहीं है, करना क्या है कि आपको सेविंग अकाउंट के ठीक राइट साइड आपको दिख रहा होगा व्यू ऑल डिटेल्स। तो गाइस सिंपली आपको टैप कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप इस पर टैप करोगे, वेट ए सेकेंड, टैप नहीं हो रहा, हाँ। तो गाइस जैसे ही आप इस पर टैप करोगे, यहाँ पे आप देखोगे एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट डिटेल और दूसरा जो है प्रोफाइल, ठीक है। तो गाइस आपको जो है अकाउंट डिटेल वाले ऑप्शंस पे कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। आपको सिंपली विजिट करना है प्रोफाइल वाले सेक्शंस पे। प्रोफाइल वाले सेक्शंस पे जैसे ही आप विजिट करते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी प्रोफाइल कंप्लीट प्रोफाइल यहाँ पे मेंशन कर दी गई है, ठीक है। यानी कि ऑलरेडी यहाँ पे शो कर दी गई है। सिंपली यहाँ पे आपको करना क्या है कि जैसा कि आप देख सकते हो आपको एक ऑप्शन मिला हुआ है मोबाइल नंबर, ठीक है। इसके ठीक राइट साइड पे आप देख सकते हो एडिट का एक ऑप्शन दिया हुआ है। एडिट वाले ऑप्शन पर सिंपली आप टैप करोगे और देखेंगे कि क्या कुछ प्रोसेसिंग में हो रहा है, ठीक है। प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो डिस्क्लेमर आपको दिया गया है। पहला डिस्क्लेमर क्या है कि your UPI ID will change and you will not have to access previous UPI transactions, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। दूसरी डिस्क्लेमर की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेंशन किया हुआ है you will not be able to change your mobile number again for one year. अगला जो आप नंबर रजिस्टर्ड करवाने वाले हो उसे आप एक साल तक चेंज नहीं करवा सकते हो, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा जो तीसरा हमें डिस्क्लेमर दिया हुआ है वो दिया हुआ है all existing contents for linking products will be revoke, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह की तीन डिस्क्लेमर आपको दिखाई देने वाली है। तो गाइस यहाँ पे आपको सोच और समझ लेनी है कि अगर आप इस कैटेगरी को एक्सेप्ट करते हो तो आगे आप बढ़ सकते हो, ठीक है। और साथ ही साथ इसके ठीक नीचे आप देख सकते हो आपको यहाँ पे दो कंफर्मेशन मांगेगा, उसको आपको अलाउ कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको कंटिन्यू सिंपली टैप कर देना है।
कंटिन्यू पे सिंपली जैसे ही आप टैप करते हो नेक्स्ट स्टेप जो कुछ भी प्रोसेस होगा यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, ठीक है। स्टेप वन में आपको क्या करना है, sure the new SIM is inserted in your phone, ठीक है। यानी कि इसके लिए आपका मोबाइल जो है दो सिम एक्सेप्ट करता होगा, तभी जाके आप इसके प्रोसेस को कंप्लीट करवा सकते हो, ठीक है। पहला तो ये कि आपका Registered Mobile Number होना चाहिए जो पुराना वाला है, और आप जिसे चेंज करवाना चाहते हो वो भी नंबर आपके मोबाइल पे इंसर्ट होना चाहिए, ठीक है। यानी कि दो सिम्स आपके मोबाइल पे इंसर्ट होने चाहिए। इसके अलावा जो स्टेप टू पे आप देख रहे हो यहाँ पे मेंशन किया हुआ verify your identity with a four second video, ठीक है। आपको एक वीडियो भी रिकॉर्ड करनी रहती है। वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद तीसरे स्टेप पे आप जाओगे, तीसरे स्टेप आपको करना क्या है कि वेरीफाई न्यू मोबाइल नंबर, यानी कि जो आप चेंज करवाना चाहते हो वही मोबाइल नंबर आपको इंसर्ट करनी है। इसके अलावा जो आखिरी स्टेप रहा है आपको कंफर्म योर एम पिन, यानी कि आपको यहाँ पे एम पिन की भी ज़रूरत होने वाली है। ये सारी चीज़ें आप मेक श्योर हो लो, उसके बाद जो है आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर सिंपली टैप कर दो, ठीक है। जैसे ही आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर टैप करते हो आपका जो है स्टेप चालू हो जाएगा। आपको फर्स्ट थिंग जो कुछ भी बताया गया था वो आपको याद रखना है, एक करके आपको सारी स्टेप्स कंप्लीट करने होते हैं।
उम्मीद करता हूँ गाइस इस वीडियो के जरिए आपको कंप्लीट स्टेप्स पता चल गई होंगे कि आप अपने मोबाइल नंबर को यानी कि जुपिटर मनी के Registered Mobile Number को कैसे चेंज करवा सकते हो। वीडियो अगर पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर नहीं हैं तो गाइस प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं हर बार आपके ही रिक्वेस्ट के हिसाब से वीडियोज़ अपलोड करता रहता हूँ। इसके अलावा कुछ और भी सवाल हो तो गाइस नीचे कमेंट बॉक्स से आप कमेंट कर सकते हो, आपके हर एक कमेंट का जवाब मैं देने की कोशिश करूँगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।